हम बात कर रहे हैं Marksans Pharma की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो Marksans Pharma में हमको छोटी मोटी गिरावट के साथ ही क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। जब स्टॉक ने रिजेक्शन लिया था, लगातार लो और लो पैटर्न हमको देखने के लिए मिला था। स्टॉक में हम देख सकते हैं चार्ट पैटर्न पर लगातार लो और लो पैटर्न दिखाकर Marksans Pharma गिरावट दिखा रहा है। उस वक्त हमने डिस्कस किया था 158 160 का जो लेवल है, जहाँ से इससे पहले स्टॉक ने सपोर्ट लेके 166 तक का हमको जंप दिखाया था। इसका मेजर सपोर्ट रहेगा, ऐसा हम डिस्कस कर चुके थे। स्टॉक अपने सपोर्ट के आसपास ही है। यहाँ से अगेन स्टॉक हमको बाउंस बैक दिखा सकता है। Marksans Pharma में हमको दोबारा से रिकवरी देखने के लिए मिल सकती है। अगर चार्ट पैटर्न देखते हैं तो समझ आता है कि इसी लेवल से स्टॉक ने बाउंस बैक दिखाया था। अगर इस लेवल को ब्रेक डाउन कर जाता है तो नेक्स्ट सपोर्ट 154, 155 का लेवल रहेगा, जो कि इसका तगड़ा सपोर्ट है। लेकिन स्टॉक के जिस तरह से हमको इसमें बाइंग देखने के लिए मिल रही है, स्टॉक यहाँ से बाउंस बैक दिखा सकता है 158 के लेवल से। चार्ट पैटर्न भी यही बोल रहा है। देख सकते हैं एक जंप आया है, गिरावट आई, अगेन जंप आया, तो हाई ब्रेकआउट वाला अगेन गिरावट आई तो आपने लो को ब्रेक डाउन नहीं किया। जंप के साथ जब गिरावट आई है तो स्टॉक अपने सपोर्ट लेवल पर ही नज़र आ रहा है। यहाँ से स्टॉक बाउंस बैक करता नज़र आ सकता है और अपने इस हाई के ब्रेकआउट के चांस बनेंगे। तो नीचे की ओर सपोर्ट लेवल को डिस्कस कर चुके हैं। अब जो अगर स्टॉक बाउंस बैक करता है तो इमीडिएट टारगेट बनेगा 164 का लेवल, ब्रेकआउट कर जाता है तो 170, 172 का लेवल, जहां से स्टॉक ने जब रिजेक्शन लिया इस दफ़ा तो बड़ी सेलिंग देखने के लिए मिली थी 170, 172 का लेवल। तो इसके पास थोड़ा सा अवेयर रहना है। स्टॉक यहाँ तक का जंप दिखा सकता है हमको। अगेन अगर जंप आता है तो इसका मेजर रेजिस्टेंस रहने वाला है। इस लेवल को ब्रेकआउट करना इंपॉर्टेंट है लगातार तेज़ी के लिए। अगर Marksans Pharma 170, 172 के लेवल को ब्रेकआउट कर जाता है तो वैसे कंडीशन में फिर 180 तक का जंप दिखा सकता है, जो कि इसका तगड़ा रेजिस्टेंस रहने वाला है। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।